कि आपको भी दौरने से पेट दर्द करता है तो इस मिलिटरी टेकनिक को जानने के बाद नहीं करेगा और कैसे आप चुईंगम चबा कर किसी भी चीज को तुरंत याद कर सकते हो तो आज के इस वीडियो में आप कुछ ऐसे ही मिलिटरी टेकनिक्स को जानने वाले हो जो कि आ लाइफ को ओडिनरी से एक्स्ट्रा ओडिनरी कर देगा नमबर वन एक बार एक मिलिटरी ओप्रेशन के दौरान मिलिटरी इसको रेगिस्तान में ही रुकना परा था और दुरभाग्ये से मौसम खराब होने के कारण उन्हें पानी का भी कमी हो गया था लेकिन उसके बाद उन्होंने एक ऐसा टेकनिक अपनाया जिसके बाद उन्हें पीने के लिए पानी मिल गया द्रसल उन्होंने रेगिस्तान में कुछ ऐसे पेर पौधे को ढूंडा जो की हरे भरे थे और उन्हें पलास्टिक से कुछ इस परकार से बांध दिया और जैसा कि हम लोग जानते ही है कि गरीन लेव से ट्रांसपिरेसन के दोरान पानी के छोटे छोटे बूंदों को धूप में बाहर निकालती है और अगर वही पानी पलास्टिक में जमा हो जाए तो हम उसे पीने के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो ये तो हो गया पेर से पानी निकाल के पीने का बात लेकिन कैसे हम जानेंगे कि कौन सा प्लांट पॉइजनेस है और कौन सा प्लांट नहीं तो यहाँ पर आप एक military technique का इस्तमाल करके within second जान सकते हो कि plant poiseness है या फिर नहीं तो पहले तो आप उस पेर के किसी भी भाग को तोर करके देखो अगर वहाँ पर से दूद निकल ला है यानि कि वो p солнous है और अगर उसमें से दूद नहीं निकल ला है तो उसे आप अपने armpit में रख करके देखो और अगर वह वहां पर जलन नहीं देता है तो बुद्धिमानों के लिए सारा ही काफी है और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा जिसे YouTube हमारे वीडियो को और भी अन्ने लोगों तक पहुँचाए अगर आप पुराने या फिर नए कपरे को खरीदते हो तो आपको इस परकार के irritating धागे जरूर मिलते हैं जिसे आप जितना सुल जाते हो वो उतना ही उलज जाता है तो इसे नोचने या फिर काटने के बजाए असानी से जला कर हटा सकते हो अगर आपको भी दौरते हुए पेट दुखने लगता है तो इस military technique को जानने के बाद नहीं दुखेगा तो दौरते समय जब आपका lift pair जमीन को टच करेगा तब आप अपने सांस को बाहर छोड़ देना ऐसा करने से आप lever पर pressure दिये बिना ही दौर पाओगे क्यूंकि ऐसा करने से lever पर pressure दिये बिना ही आपको oxygen मिल जाएगा इस technique के लिए तो एक like बनता है अगर आप military को गहराई से observe किये होगे तो आपने ये notice तो जरूर किया होगा कि जितने भी soldiers होते हैं वो अपने घरी को उल्टा पहनते हैं क्यूंकि किसी भी operation के दौरान जब shooting करना होता है तो soldiers चीप कर shooting करते हैं और अगर वो घरी को सीधा पहनेंगे तो घरी light को reflect करेगा जिससे किसी को भी उनका location का पता चल जाएगा इसी कारण से वो घरी को उल्टा पहनते हैं और दूसरा कारण ये है कि वो shooting के दौरान easily time को देख लेते हैं कुछ ऐसे अगर आप कपरे को कुछ इस परकार से गोल गोल मोर करके पैक करोगे तो आपको surprisingly बैग में 20 से 40 परसेंट एक्स्ट्रा इस्पेस मिलेगा मिलिटरीस अपने injury को तुरंत ठीक करने के लिए एक ऐसे टेकनिक का इस्तमाल करती है जिसे लोग प्राचीन समय से ही इस्तमाल करते आ रहे हैं ज्रसली से कुई की healing टेकनिक कहा जाता है इसमें जिस जगा पर injury होता है वहाँ पर सूगर या फिर सूगर का पेश्ट लगा लेने से वह तुरंत ठीक हो जाता है क्यूकि बैक्टेरियास सूगरी इंभामेंट में नहीं रहते हैं दोस्तो अगर आपको भी जल्दी नींद नहीं आता है तो इस military टेकनिक को जानने के बाद आप भी तुरंत सो जाओगे क्यूकि जब यूद वेगरा होता है तो उस situation में soldiers को ठीक से नींद नहीं आ पाता है तब soldiers इसी टेकनिक का इस्तमाल करते हैं सोने के लिए द्रसल इस टेकनिक का नाम है 5-4-6 जिसमें कि आपको ऐसे बैठ जाना है और 5 सकेंड के लिए आपको गहरा सांस लेना है और उसे 4 सकेंड के लिए रोक करके रखना है और फिर उसे 6 सकेंड तक बाहर छोड़ना है जिससे आपको तुरंत नींद आ जाएगा नमबर 9 मिलिटरी इस चुइंगम का इस्तमाल mentally और physically strong रहने के लिए करते हैं क्योंकि जब आप चुइंगम चबाकर किसी भी चीज को याद करते हो और फिर इकजाम के समय अगेन चुइंगम को चबाने से आप जो याद किये थे वो आपको याद आ जाता है और चुइंगम चबाने से हमें कार्वो हाइडरेट मिलता है जो की हमें इस्टेंट एनरजी देता है तो ये थे कुछ कमाल के मिलिटरी टेकनिक्स ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और वीडियो को सेयर जरूर कीजिएगा क्यूंकि यूट्यूब हमारे वीडियो को बहुत कम ही लोगों तक भेज रहा है इसलिए वीडियो को सेयर कीजिए